बीपीएससी के माध्यम से बिहार में थर्ड फ़ेज़ की शिक्षक भर्ती के लिए एडवर्टीजमेंट जारी कर दिया गया है। 10 तारीख से आवेदन प्रारंभ होकर के 23 फरवरी तक चलेंगे और अगर आप लेट फ़ी पेमेंट के साथ आवेदन कंप्लीट करना चाहते हैं तो 25 फरवरी तक आप अपना आवेदन कंप्लीट कर पाएँगे। इसमें अटेम्प्ट को रिस्ट्रिक्ट किया गया है कि मैक्सिमम तीन अटेम्प्ट ही अभ्यर्थियों को मिलेगा। अब ये तीन अटेम्प्ट कैसे काउंट होगा? मान लीजिए कोई अभ्यर्थी पिछली बार आवेदन किया था लेकिन परीक्षा में सम्मिलित नहीं हो पाया, या फिर किन्हीं अभ्यर्थियों ने परीक्षा के लिए आवेदन तो किया लेकिन वो परीक्षा देने ही नहीं गए, तो क्या ये अटेम्प्ट काउंट होगा? इसके अलावा चार स्तर के शिक्षकों की भर्ती के लिए अलग-अलग आवेदन आप कर सकते हैं, तो क्या इस कंडीशन में एक अभ्यर्थी पर्टिकुलर किसी एक पद के लिए आवेदन किया, जैसे मान लीजिए प्राइमरी के लिए आवेदन किया, तो क्या अपर प्राइमरी में भी वो काउंट हो जाएगा? ऐसे तमाम प्रश्न जो आपके मन में उठ रहे होंगे उन सबका जवाब इस वीडियो में ढूँढने की कोशिश करेंगे, अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि अटेम्प्ट काउंट कैसे होगा। देखिए, मैक्सिमम तीन अटेम्प्ट दिया गया है और ये जो तीन अटेम्प्ट है वो आपका पोस्ट वाइज है, मतलब कि प्राइमरी कक्षा एक से पाँच के लिए आपको तीन अटेम्प्ट दिया जाएगा, अपर प्राइमरी कक्षा छः से आठ के लिए अलग तीन अटेम्प्ट दिया जाएगा, टीजीटी कक्षा नौ दस जिसे माध्यमिक बोला जाता है बिहार में उसके लिए अलग तीन अटेम्प्ट दिया जाएगा, और, और पीजीटी जिसे अ, बिहार में उच्च माध्यमिक बोला जाता है उसके लिए तीन अटेम्प्ट दिया जाएगा। अब ये चारों स्तर के लिए आवेदन आप तभी कर पाएँगे जब आप मिनिमम एलिजिबिलिटी उसके लिए ऑक्यूपाई कर रहे होंगे। जैसे कि अगर आप डीएलएड होंगे तो जाहिर सी बात है केवल प्राइमरी और अपर प्राइमरी के लिए एलिजिबल होंगे, लेकिन अगर आपने बीएड कोर्स कर रखा है तो फिर आप अपर प्राइमरी से लेकर के पीजीटी तक, यानी कि छः से आठ और माध्यमिक और उच्च माध्यमिक तीनों के लिए एलिजिबल हो जाएँगे, लेकिन उसके लिए भी आपको एस्टेट क्वालिफाई होना चाहिए, तभी जाकर के आप जो टीजीटी वाला है यानी कि माध्यमिक वाला नौ से दस वाला और उच्च माध्यमिक वाला यानी पीजीटी ग्यारह बारह वाला वो आप अप्लाई कर पाएँगे। ठीक है, तो वो सभी चीज़ें आप एलिजिबिलिटी में देख चुके होंगे कि मिनिमम एलिजिबिलिटी क्या है उसके हिसाब से। यहाँ पर अटेम्प्ट की बात करते हैं तो एक कैंडिडेट को अगर वो चारों स्तर के शिक्षकों की भर्ती के लिए एलिजिबल है तो उसका अलग-अलग तीन-तीन अटेम्प्ट दिया जाएगा। ऐसा नहीं है कि किसी एक अभ्यर्थी का एक पद के लिए, मतलब प्राइमरी के लिए तीनों अटेम्प्ट समाप्त हो गया तब वह बीपीएससी के किसी भी टीचर एलिजिबिलिटी टीचर एडवर्टीजमेंट के तहत आवेदन नहीं कर सकता, ऐसा नहीं होगा। अगर आपका प्राइमरी में खत्म हुआ है तो अपर प्राइमरी में अभी भी आपके तीन बचे हुए हैं, टीजीटी में अभी भी आपके तीन बचे हुए हैं, पीजीटी में अभी भी आपके तीन बचे हुए हैं। कहने का मतलब कि चारों स्तर के शिक्षकों के पद के लिए अलग-अलग तीन अटेम्प्ट काउंट होगा, मर्ज नहीं होगा। यहां तक क्लियर? ठीक है। इसके बाद से बहुत सारे अभ्यर्थियों का ये प्रश्न आ रहा था कि मान लीजिए उन्होंने टीआरई वन में आवेदन किया, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, ये तीसरा टीआरई है और ये बहुत सारे कैंडिडेट का अंतिम टीआरई भी हो सकता है। तो मान लीजिए किसी एक कैंडिडेट ने टीआरई वन में आवेदन किया और उसमें परीक्षा भी दिया तो उसका एक अटेम्प्ट काउंट हो गया, मान लीजिए वो सेलेक्ट नहीं हुआ, ठीक है, दूसरे टीआरई में उसने फिर आवेदन किया लेकिन इस बार किसी भी कारणवश वह परीक्षा देने नहीं गया, तो क्या ये इसका अटेम्प्ट काउंट होगा? नहीं होगा। ध्यान से समझिए, अगर आप केवल आवेदन कर देते हैं, परीक्षा में सम्मिलित नहीं होते हैं, तो वो आपका अटेम्प्ट काउंट नहीं होता है। जब तक कि आप उस परीक्षा में ना बैठ जाएँ, ना सम्मिलित हो जाएँ, तब तक आपका वो अटेम्प्ट काउंट नहीं होगा, ठीक है। यानी कहने का मतलब कि अगर टीआरई वन में किसी कैंडिडेट ने आवेदन किया, टीआरई टू में आवेदन किया लेकिन परीक्षा देने नहीं गया और अब टीआरई थ्री में आवेदन कर रहा है, तो इस उसका ये दूसरा अटेम्प्ट काउंट होगा, क्योंकि टीआरई टू में वो चूंकि परीक्षा नहीं दिया था। कहने का मतलब कि अगर आप परीक्षा देते हैं तभी आपका अटेम्प्ट काउंट होता है। यहां तक क्लियर। अब बहुत सारे अभ्यर्थियों का ये कमेंट के माध्यम से प्रश्न आ रहा है कि क्या ये नंबर ऑफ अटेम्प्ट है वो बढ़ सकता है बाद में जाकर के। देखिए, बीपीएससी एक ऐसा आयोग है जो कि लगातार शिक्षा विभाग की मंजूरी और उनके बैठक के माध्यम से ये लगातार समीक्षा करता है कि किस प्रकार से अभ्यर्थियों को ज़्यादा से ज़्यादा लाभ दिया जाए। जैसे कि इन्होंने जो मिनिमम एलिजिबिलिटी तय की थी क्वालिफाइंग मार्क्स के लिए, उसको भी ये पचहत्तर प्रतिशत सीटों को भरने के लिए, लोअर डाउन करने के लिए बाद में जाकर के टीआरई वन में बाद में जाकर के वो एडवर्टाइज करते हैं। कहने का मतलब कि बार बार ये अभ्यर्थियों के फेवर में फैसला लेते हैं। अभ्यर्थी लगातार ये मांग उठा रहे हैं कि तीन जो अटेम्प्ट है उसको बढ़ा करके मिनिमम पाँच अटेम्प्ट किया जाए। अगर आप बीपीएससी की जो मुख्य परीक्षा होती है वो देखेंगे तो उसमें भी पहले तीन अटेम्प्ट था जिसे बढ़ा करके पाँच अटेम्प्ट किया गया। साथ ही आपको ये भी ध्यान देना है कि बिहार में जो नया रिजर्वेशन पॉलिसी है उसके अंतर्गत पचहत्तर प्रतिशत सीटें रिजर्व हो चुकी हैं। पैंसठ प्रतिशत आपका जाति के आधार पर और दस प्रतिशत ईडब्ल्यूएस मिलाकर के टोटल पचहत्तर प्रतिशत सीटें रिजर्व हैं। पच्चीस प्रतिशत ही सीटें ऐसी हैं जो कि अनरिजर्व हैं, ओपन सीटें हैं। अब जो मैक्सिमम मेजॉरिटी है पचहत्तर प्रतिशत, वो जाहिर सी बात है बिहार के कैंडिडेट होंगे और बिहार में उस रेशियो में उतनी ज़्यादा सीटें नहीं हैं डीएलएड के कंडीशन में। और किसी भी प्राइमरी की अगर हम लोग बात करें, स्पेशली प्राइमरी की जब बात होती है तो वहाँ पर केवल डीएलएड वाले एलिजिबल हैं। तो फिर भविष्य में जाकर के इन पचहत्तर प्रतिशत सीटों को जो कि बिहार के कैंडिडेट से ही भरा जाना है, क्या उसके लिए उतने कैंडिडेट अवेलेबल हो पाएंगे? और अगर नहीं हो पाते हैं तो शिक्षा विभाग और बीपीएससी बाद में जाकर के इस पर विचार कर सकती है और जो नंबर ऑफ अटेम्प्ट है तीन है उसको बाद में जाकर के बढ़ा सकती है। लेकिन अभी से कुछ भी कहना बहुत जल्दबाजी होगा। ध्यान से समझने वाली बात यह है कि बीपीएससी की मुख्य परीक्षा में भी पहले तीन अटेम्प्ट थे जिसको बढ़ाकर के पांच अटेम्प्ट किया गया है। अभ्यर्थी लगातार बीपीएससी से और शिक्षा विभाग से मांग कर रहे हैं कि तीन अटेम्प्ट को बढ़ाकर के पांच अटेम्प्ट किया जाए। निश्चित तौर पर भविष्य में जाकर के इसके रास्ते खुल सकते हैं, लेकिन अभी के नोटिफिकेशन के हिसाब से आपको तीन ही अटेम्प्ट दिए गए हैं। तो आप ध्यान रखिएगा, जिस भी अभ्यर्थी का ये तीसरा अटेम्प्ट होगा वो अपने लिए अंतिम अवसर मान करके ही चलिए, क्योंकि भविष्य में जाकर के क्या होगा क्या नहीं होगा वो तो खैर बहुत दूर की बात है और कोई उसके बारे में अभी से कंफर्म बता भी नहीं सकता। लेकिन आप अपने लिए अंतिम अवसर मानकर ही तैयारी करिएगा। भविष्य में जाकर के अगर आपको मौके बढ़ते हैं, मिलते हैं, तो वो आपके लिए बोनस होगा। उम्मीद करता हूं आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।